नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Eklavya pcs में। और विद्यार्थियों, जैसा कि आप देख रहे हैं, चाइना से एक बड़ी न्यूज़ आ रही है कि चाइना में Corona virus के बाद एक नया वायरस जो है देखने को मिल रहा है, जिसका नाम है हंता वायरस। तो आज हम इस वीडियो लेक्चर में जानेंगे कि आखिरकार हंता वायरस क्या है और किस तरीके से ये हमें प्रभावित कर सकता है और इसके बारे में सारी की सारी जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। तो बिना देरी के चलिए इसको शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर ग्लोबल टाइम्स का एक ट्वीट यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है और ग्लोबल टाइम जो है विद्यार्थियों, वो चाइना का सरकारी अखबार है। तो इसमें क्या ये बता रहे हैं, इसमें बता रहे हैं कि हाल ही में चीन के युआन प्रांत में, ध्यान रखेंगे प्रांत का नाम याद रखेंगे युआन, तो चीन के युआन प्रांत में हंता वायरस की पुष्टि हुई है। ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार चीन में इस वायरस के कारण एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई है, जबकि 32 लोग इससे संक्रमित पाए गए हैं। तो विद्यार्थियों, चाइना में नया वायरस देखने को मिल रहा है। अब ये काफ़ी ख़राब भी हो सकता है, इसलिए ख़राब हो सकता है क्योंकि ऑलरेडी चाइना में जो है Corona virus इतनी बुरी तरह से फैला हुआ है और यदि इस वायरस के भी लोग ज़्यादा शिकार होंगे तो ये निश्चित रूप से एक बड़ी समस्या के रूप में उभर के आएगा। तो काफ़ी समस्याजनक स्थिति है। देखते हैं आगे। तो विद्यार्थियों, क्या है ये, तो ज़रा इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। तो यदि हम देखें Corona virus को तो इसका सॉरी, यदि हम देखें हंता वायरस को तो इसका नाम जो है हंता वायरस कैसे आया है। तो विद्यार्थियों, हंता वायरस का नाम जो आया है वो दक्षिण कोरिया की हंटन नदी के किनारे आया है। दक्षिण कोरिया में एक नदी है जिसका नाम है हंटन। तो हंटन नदी के किनारे इसके पहले मामले देखे गए थे हंता वायरस के, इसीलिए हंता वायरस इसका नाम पड़ा है। दक्षिण कोरिया की हंटन नदी के किनारे इसके पहले मामले देखे गए थे, इसीलिए इस वायरस का नाम जो है हंता वायरस पड़ा है। इसको हम ध्यान रखेंगे, एग्जाम में पूछ सकता है कि हंता वायरस का नाम हंता वायरस क्यों है। तो इसका नाम हंता वायरस इसलिए है विद्यार्थियों क्योंकि इसके पहले मामले दक्षिण कोरिया की हंटन नदी के किनारे देखने को मिले थे, इसीलिए इसका नाम पड़ गया विद्यार्थियों हंता वायरस। जैसे हमने देखा था Corona virus का नाम कोरोना क्यों है, क्योंकि उसकी जो आकृति है, कोरोना जो है लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है क्राउन, है ना। जो क्राउन होता है, जो जो ताज होता है, उससे उसकी आकृति मिलती है, इसीलिए उसका नाम पड़ गया कोरोना। और दक्षिण कोरिया की जो हंटन नदी है उसके नाम पर इसका नाम पड़ गया हंता वायरस। यदि हम देखें कि आखिरकार ये किस तरीके से फैलता है, हंता वायरस के फैलने के कारण यदि देखे जाएं तो सीडीसी की रिपोर्ट के अनुसार, सीडीसी क्या है यहाँ पर, सीडीसी है the centre for disease control and prevention. ये जो एक संस्था है विद्यार्थियों जो कि अमेरिका बेस्ड है, ये एक एजेंसी है जो कि विभिन्न बीमारियों के ऊपर अपनी रिपोर्ट जारी करती है। तो सीडीसी की रिपोर्ट के अनुसार ये जो वायरस है, जो हंता वायरस है, ये मुख्य रूप से चूहे से फैलता है। कैसे फैलता है? तो चूहे के मलमूत्र या लार को छूने से फैलता है। अब हम जिस समाज में रहते हैं, हम जहां पर रहते हैं विद्यार्थियों, वहां पर जो है हमारे घरों में चूहे सामान्य रूप से घूमते रहते हैं, मलमूत्र करते रहते हैं और खाने की चीज़ों में भी अक्सर करके वो मुंह मार देते हैं। तो यदि आप ऐसे किसी खाने के संपर्क में आते हैं जैसे चूहा झूठा कर चुका है, और उस चूहे को यदि हंता वायरस, यदि उस चूहे में हंता वायरस है या वो चूहा हंता वायरस से प्रभावित है तो निश्चित रूप से आप भी बीमार हो जाएंगे। ये कहीं ना कहीं प्लेग जैसा ही सुनने में लगता है, जो प्लेग भी चूहे से ही फैलता है, तो ये भी जो है विद्यार्थियों चूहे से ही फैलता है, चूहे के मलमूत्र या लार को छूने से फैलता है। यदि आप किसी चूहे के संपर्क में आते हैं या चूहा मान लीजिए आपको काट लेता है और आप बिना हाथ धोए उसको अपने चेहरे पे लगा लेते हैं, आंखों पे लगा लेते हैं, तो फिर आप भी इससे बीमार हो सकते हैं। तो हमें इस बात को ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है हंता वायरस की वो ये है विद्यार्थियों की हवा के माध्यम से फैलता है, यानी ये बाई एयर फैलता है, जो कि काफ़ी इसको खतरनाक बना देता है। यदि हम देखें किस तरीके से फैलता है तो यहाँ पर इस डायग्राम की सहायता से आप इसको पूरी तरीके से समझ पाएंगे, है ना। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, virus found in deer mice faeces यानी यूरिन एंड सलाइवा, यानी ये जो वायरस है ये आपका कहाँ मिल सकता है, ये आपका चूहों में मुख्य रूप से मिल सकता है, उनके यूरिन यानी उनके मूत्र में और उनकी सलाइवा यानी उनकी लार में ये मिल सकता है, उनके मलमूत्र और लार में ये मुख्य रूप से मिल सकता है, है ना। तो या तो आप इसके डायरेक्टली संपर्क में आ जाइए तो भी आपको ये हो जाएगा, या फिर ये भी हो सकता है कि जहाँ पर ये मलमूत्र करते हैं तो उसके थ्रू जो ये जो वायरस है, हंता वायरस है, ये हवा में पहुंच जाएगा, बीकम एयर बर्न यहाँ पर लिखा हुआ है, है ना। तो जब ये हवा में पहुंच जाएगा तो जब आप ऐसे ऐसे किसी क्षेत्र में जाएंगे जहां पर इनका मलमूत्र बड़ी मात्रा में है, तो हवा के माध्यम से जब आप सांस लेंगे तो सांस के माध्यम से ये चला जाएगा आपकी श्वास नली में। और देखिए लिखा हुआ है इनहेल्ड बाय ह्यूमंस, जब आप इसे इनहेल करेंगे यानी सांस अंदर खींचेंगे तो ये वायरस अंदर चला जाएगा और आपके फेफड़ों में जाकर के आपको बीमार कर देगा। देख सकते हैं लिखा हुआ है एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस। देखिए ये जो है, ये जो ये जो बीमारी है एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, इसका मतलब है विद्यार्थियों कि आपको श्वसन संबंधी बीमारियां या फेफड़े संबंधी रोग आपको दे देगा ये वायरस, तो हम इसको ध्यान में रखेंगे, ये बीमारी आपको दे सकता है। और यदि हम देखें यहाँ पर कि आखिरकार इसके लक्षण क्या होते हैं, यदि आप इसके संपर्क में आ जाएं तो क्या लक्षण होते हैं, तो विद्यार्थियों सबसे बड़ी बात यह है कि हंता वायरस का संक्रमण लंबे समय तक आपको पता नहीं चलेगा। इसका संक्रमण पता चलने में एक से आठ हफ्तों तक का समय लग सकता है, जो कि काफ़ी लंबी अवधि है। तो ऐसी स्थिति में आपको बहुत लंबे समय तक पता ही नहीं चलेगा कि आप इसके आप इस वायरस से प्रभावित हैं। और इस दौरान यदि आप किसी के ज़्यादा संपर्क में आएंगे तो हो सकता है उसको भी आप बीमार कर दें, खांस करके, छींक करके, तो बिल्कुल ऐसा हो सकता है, है ना। और यदि हम देखें इसके लक्षण क्या हैं, तो यदि आप इससे संक्रमित हो जाएंगे तो बुखार, दर्द, सर्दी, बदन दर्द, उल्टी जैसी समस्याएं हो सकती हैं। यदि हंता संक्रमित व्यक्ति का सही समय पे इलाज नहीं किया जाता है तो उसके फेफड़ों में, लंग्स में पानी भी भर सकता है, जिससे उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो ये एक बड़ी बात है यहाँ पर, है ना, तो इसको हम ध्यान रखेंगे, है ना। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये, है ना। और यदि हम यहाँ पर देखें कि और क्या-क्या बताया गया है, तो देखिए यहाँ पर जो है बताया गया है स्पष्ट रूप से कि ये जो है हवा से फैलता है। यदि आप छींकेंगे, खांसेंगे तो उसके माध्यम से भी ये बिल्कुल फैल सकता है, हवा के माध्यम से भी ये जो है फैल सकता है। यदि हम देखें कि हाल ही में ये जो वायरस देखा गया है चाइना में, तो क्या ये बिल्कुल नया वायरस है जैसे नोवेल कोरोना की तरह? तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं ये कोई नया वायरस नहीं है, इसके मामले पहले भी देखे जा चुके हैं। जैसे रिसेंटली अगर हम देखें तो जनवरी 2019 में इसका मामला देखा गया, इससे पहले 2017 में अमेरिका के कैलिफोर्निया में देखा गया था। तो हाल ही में जो इसका मामला देखा गया वो जनवरी 2019 में देखा गया। कहाँ देखा गया? पेंटागोनिया में देखा गया। भैया ये जो ये जो पेंटागोनिया है ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये दक्षिण अमेरिका का एक छोटा सा एरिया है जो जो आपका अर्जेंटीना और चिली की सीमा पर है। तो पेंटागोनिया में हंता संक्रमण के कारण नौ लो, नौ लोगों की मृत्यु हो गई थी जनवरी 2019 में, जबकि टोटल 50 मामले इसके संक्रमण से देखने को मिले थे। हालांकि अधिकांश लोगों को इससे बचा लिया गया, लेकिन फिर भी कुछ मामले इसमें ऐसे आए थे जिनमें लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो यहाँ की जो गवर्नमेंट थी उसने यहाँ पर जाने वाले जो पर्यटक थे उनको एक एडवाइजरी भी जारी की थी कि आप इस एरिया में थोड़ा सा संभल करके आइए। तो विद्यार्थियों काफ़ी महत्वपूर्ण है ये इस मामले में। तो ये था विद्यार्थियों हंता वायरस और इसके बारे में सारी की सारी जानकारी काफ़ी चर्चा में है, इसलिए बिल्कुल आपको इसके बारे में पता होना ही चाहिए। तो बिल्कुल विद्यार्थियों इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं और आप सभी लोगों से मैं अपील करता हूं कि आप घर पर ही रहें, सुरक्षित रहें, बिल्कुल भी बाहर ना निकलें। मोदी जी के द्वारा जो जनता कर्फ्यू की अपील की गई है उसको पूरी तरीके से उसका पालन करें, घर रहें, घर रहें और सुरक्षित रहें और बाहर बिल्कुल भी ना निकलें। यदि निकलते भी हैं तो बिल्कुल आने के बाद घर में जब एंटर हों तो आप तुरंत हाथ धोइए और अपना और अपने परिवार को सुरक्षित रखिए। चलिए विद्यार्थियों, जय हिंद, जय भारत। आप लोग घर पर ही रहिए, सुरक्षित रहिए।